Welcome to my channel. और आज हम थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री के quick revision को डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पर भी वही दो पॉइंट रहेंगे, एक तो प्लस टू के हिसाब से जो मेन पॉइंट है, ठीक है ना, मतलब केवल उनको डिस्कस कर लेते हैं, सही है। और साथ के साथ कॉम्पिटिटिव एग्जाम, और ये चीज़ यहाँ पर इंक्लूड होगी, सही है। अब नाम में डेफिनेशन लिखी हुई है, मतलब वही एक ये छोटी सी बात अप्लाई कर लो, बेसिक सीखो, लेकिन इनफाइनाइट टाइम कर दो इसको, जितना ज़्यादा बेसिक्स, ठीक है ना, मतलब अपने आप डीपली में पहुंच जाओगे। तो देखो किस तरीके से, थ्री का मतलब तीन होंगे, डायमेंशनल मतलब तीन डायमेंशन को, लेंथ को, आपकी चॉइस, तीन डिस्टेंस कह दो तब भी बात सही है, ठीक है ना। और ज्योमेट्री क्या होती है, कोई फिगर या फिर ज्योमेट्री को, डायग्राम को, आपकी चॉइस है, नाम में डेफिनेशन लिखी हुई है। इस बात का मतलब तभी दिमाग में आ जानी चाहिए, एक्स वाई जेड एक्सिस की बात होगी अपने आप, सही है, क्योंकि तीन डिस्टेंस थ्री डी की ये बात होती है, तीन एक्सिस एक्स वाई जेड हम रिप्रेजेंट करते हैं, ये कह लो अपनी अपनी चॉइस है, ठीक है ना। तो इस तरीके से सही है, मतलब नॉर्मली हम इसको एक्स मानते हैं, आपकी इच्छा ये, ठीक है। यहाँ पर जेड, ये जेड एक्चुअल में यहाँ पर नहीं है, केवल ज्योमेट्री समझो, बात खत्म, एक्चुअल में कुछ इस तरीके से। और तीनों की तीनों एक दूसरे के साथ म्यूचुअली परपेंडिकुलर होते हैं, सही है। मतलब ये छोटी छोटी बातें भी आ जाती है कहीं पर, ठीक है। इसके बाद मतलब यहाँ पर केवल मेन पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो देखो किस तरीके से, अब इसके बाद यहीं पर, ठीक है ना, जब एक्स वाई जेड है तो थ्री डी का पॉइंट बस कुछ नहीं एक्स वाई जेड से बनेगा। इस बात का मतलब पता है क्या है, एक्स एक्सिस पर डिस्टेंस, वाई पर डिस्टेंस, जेड पर डिस्टेंस, सही है। इसके बाद चलो एक बात होती है डिस्टेंस फॉर्मूला, ठीक है ना, और ये चीज़ आपको वैसे भी पता होनी चाहिए, डिस्टेंस हमेशा ही दो पॉइंटों में निकलता है, मतलब दो पॉइंट होने चाहिए, सही है। और उसका फॉर्मूला कुछ इस तरीके से होता है, मान लो जैसे दो पॉइंट सोच लिया आपने, एक मान लिया X one Y one Z one, ठीक है, कोई दूसरा पॉइंट मान लिया X two Y two Z two type का, सही है। तो बस कुछ नहीं करना, क्या करना है, अपनी अपनी एक्सिस पर डिफरेंस कर दो, जो भी इच्छा लगे, सही है। पहले मतलब उनका डिफरेंस उसका होल स्क्वायर प्लस का साइन, फिर अपनी अपनी एक्सिस पर डिफरेंस, सही है, ठीक है ना। यहाँ पर वाई टू आ जाएगा, सही है, और फिर जेड पर डिफरेंस लो। अब आपकी चॉइस है, कोई इसको पहले एक्स टू पुट करना चाहता, वाई टू जेड टू, आपकी चॉइस है, सही है। और किसी को मतलब प्रूफ चाहिए तो वो प्लेलिस्ट में उसी कंसेप्ट पर पहुंच जाना, सारी चीज़ें डिस्कस हो चुकी हैं, सही है। मतलब यहाँ पर हम केवल रिवीजन के हिसाब से सोच रहे हैं, ठीक है, केवल ये बात है, ठीक है ना। और ये छोटी छोटी बातें ही आपको स्पेशल बनाएंगी कि डिस्टेंस तो दो पॉइंटों के बीच में निकलता है, ये छोटी सी बात कंसेप्ट पर काम की आती है, ठीक है ना। मतलब कोई टॉपिक होगा वहाँ पर ये बात डिस्कस हो जाएगी, वैसे पता भी होना चाहिए कि डिस्टेंस निकालना, तभी सोच लो दिमाग में दो पॉइंट आने चाहिए, कहीं से आ जाए, सीधा सा लॉजिक है, सही है। इसके बाद एक होता है सेक्शन फॉर्मूला, तो देखो किस तरीके से तो जैसे सेक्शन फार्मूला, ठीक है ना, तो वहाँ पर फार्मूला भी होता है, वो मतलब नॉर्मली समझने के लिए कोई लाइन है, सही है, उसके कोई दो पॉइंट मान लिया हमने, पी और क्यू, चलो वही मान लिया एक्स वन वाई वन इस टाइप से, सही है, क्यू मान लिया इस टाइप का, ठीक है ना, और कोई तीसरा पॉइंट है जो इसको कट कर रहा है, सोच लिया आर मान लिया, ठीक है, किस रेशो में, एम रेशो एन में मान लिया, सही है। दो केस आते हैं, कौन कौन से, एक तो इंटरनली, सही, इंटरनली का मतलब है इन दो पॉइंटों के बीच में होगा, एक होता है एक्सटर्नली, ठीक है ना, एक्सटर्नली का मतलब बाहर, सही है, इस लाइन से बाहर मतलब वो डिपेंड करता है लेफ्ट में होगा या फिर राइट में। इस बात के बारे में मतलब पता करना हो वो मतलब आप प्रूफ में चले जाना, जो सेक्शन फार्मूला में, ठीक है ना, थ्री डी की जो प्लेलिस्ट है इस कंसेप्ट पर पहुंच जाना, ये सारी चीज़ें डिस्कस हो चुकी है इस वजह से, सही है। तो बस यहाँ पर डायरेक्टली हम कोऑर्डिनेट ऑफ आर निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो किस तरीके से, बस कुछ नहीं करना, किसी को तो ये चीज़ नज़र आती हो, बताओ क्या लिख दी, एक्स एक्सिस पर डिस्टेंस, ठीक है ना, कोऑर्डिनेट क्या है, मतलब अपनी अपनी एक्सिस पर डिस्टेंस, बात आपकी सही है, ठीक है, एक्स पर डिस्टेंस, वाई पर, जेड पर। फॉर्मूला क्या था, कुछ इस तरीके से, सबसे पहले एक्स पर, तो क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना, एम की यहाँ पर कर दी क्रॉस मल्टीप्लाई, याद रखने का तरीका एन की एक्स वन के साथ, सही है। अगर इंटरनली का केस हो तो जैसे एम और एन, ठीक है ना, अगर इंटरनली का केस है तो प्लस का साइन आएगा, नॉर्मल मतलब याद रखने का तरीका, सही है। और अगर अपोजिट हो तो मतलब एक्सटर्नली हो तो यहीं पर माइनस साइन आ जाएगा, सही है। इसी तरीके से वाई और जेड पर लिख सकते हो आप, cross multiply M into Y two plus N into Y one, हम इंटरनली के हिसाब से बात कर रहे थे इस वजह से, और नीचे रेशो का सम, ठीक है, इसी तरीके से जेड पर लिख लेना, ठीक है ना, मतलब इंटरनली और एक्सटर्नली में माइनस कर देना। लेकिन ये तो है बेसिक, एक स्पेशल बात बताई थी क्या कि सेक्शन फॉर्मूला यूज कब करना है ये भी तो पता होना चाहिए ना, ये तो फॉर्मूला बात खत्म, लेकिन यूज कब करना है बात तो ये है ना स्पेशल। तो बताई थी इसके लिए भी एक ट्रिक क्या कि ये या तो रेशो गिवन होता है, सही है, या तो आपके पास मतलब एम रेशो एन, या फिर कोऑर्डिनेट ऑफ ए पॉइंट। अब मतलब ये चीज़ें अल्टरनेट होती हैं, मतलब एक चीज़ गिवन होगी इन दो में से दूसरी चीज़ पूछी जाएगी, ये बात है सोचने की, सही है, मतलब यूज कब होती है, सिंपल सा तरीका है। इसके बाद ठीक है ना, फिर यहीं पर एक मिड पॉइंट फार्मूला भी होता है, मिड पॉइंट फार्मूला, सही है। मिड पॉइंट का मतलब है कि ये दोनों डिस्टेंस बराबर है, इस बात का मतलब वन रेशो वन कह दो, मिड पॉइंट में है ये बात। वन रेशो वन का ये मतलब होता है कि लेफ्ट हैंड साइड में भी, मतलब लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों साइड बराबर पार्ट है। ये मत समझ लेना कि ये डिस्टेंस वन है और ये वन है, ठीक है ना। ये कह दो ये मतलब ये प-, दोनों पार्ट बराबर हैं, इस बात का ये मतलब होता है वन रेशो वन को आप ये नहीं लिख सकते। बताओ बात तो वही है ना, थ्री रेशो थ्री मतलब तीन पार्ट लेफ्ट हैंड साइड, तीन राइट हैंड साइड। कई बार इसी चीज़ को मतलब आप कंसेप्ट बना लेते हो कि लेफ्ट हैंड साइड में भी एक डिस्टेंस होना चाहिए, कई बार पॉइंट हो तो कि इक्वल टू वन पुट करके देख लें, वो चीज़ें गलत होती है इस वजह से। सही है, मतलब बेसिक यूज करना है। और फॉर्मूला किस तरीके से चेंज होता है, बस कुछ नहीं, डिवाइड में टू आ जाता है, डिवाइड में टू आ जाएगा, सही बात है। और इसी लेकिन एम और एन तो खत्म हो जाएंगे इस बात से, ठीक है। कर दो पुट, तो X one plus X two लिखो या फिर X two plus X one, बात एक है, नीचे टू, सही। यहीं पर एम और एन की वैल्यू वन वन पुट करनी है इसी फॉर्मूले में। तो यहाँ पर एक बार Y one plus Y two divide by two, Z one plus Z two divide by two. बताओ क्या इसके अंदर है आसान, अगर ये चीज़ पता हो तो सही है। अब इसके बाद ठीक है ना, बेस वेक्टर होते, पोजीशन वेक्टर, वो चीज़ काम की नहीं है, ठीक है ना। मतलब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट जिससे न्यूमेरिकल बनता है केवल वो डिस्कस कर रहे हैं हम, ठीक है। फिर आता है डायरेक्शन रेशो, दो टर्म होती है, एक तो डायरेक्शन रेशो और एक होते हैं डायरेक्शन कोसाइन, ठीक है ना। डायरेक्शन कोसाइन इसका मतलब है क्या, डायरेक्शन रेशो को तो रिप्रेजेंट किया जाता है ए बी सी से, ठीक है। डायरेक्शन कोसाइन को एल एम एन, ठीक है। इन्हीं का दूसरा नाम होता है कोस अल्फा, कोस बीटा और कोस गामा, इस तरीके से, सही है। बस यहाँ पर आसान डेफिनेशन याद रख लो, बात खत्म। इतना नहीं, मतलब ये सिंपल सी बताई थी डायरेक्शन रेशो के ही दूसरे नाम भी होते हैं कुछ, टिप ऑफ ए पॉइंट, कई बार न्यूमेरिकल में इस तरीके का वर्ड लिखा हो तो तभी समझ जाओ डायरेक्शन रेशो की बात हो रही है। स्केलर कंपोनेंट कह सकता है, ठीक है ना। नॉर्मली इस तरीके के वर्ड मिलते हैं आपको, पता होना चाहिए कि सारी सभी चीज़ों, या फिर इसी का नाम होता है coordinate of a point, coordinate of a point, सही है, इस तरीके से, ठीक है। तो मतलब कई बार ये वर्ड लिखे हो तभी मतलब समझ जाओ डायरेक्शन रेशो, या फिर, या फिर एक आसान तरीका, डेफिनेशन के हिसाब से बात करोगे तो ये एक नंबर है, उसका कोई फायदा नहीं है, ठीक है ना। उससे भी आसान तरीका जो बेस्ट है, ठीक है ना, जो बेस्ट होगा जिससे सारी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएंगी जब भी डायरेक्शन कोसाइन की कोई भी बात आएगी। तो एक छोटी सी लाइन याद रख लेना, कौन सी, कि डायरेक्शन रेशो तो एक डिस्टेंस होगा, नंबर ना को एक डिस्टेंस होगा, सही है, एक डिस्टेंस होगा, अपनी अपनी एक्सिस पर होगा, अपनी अपनी एक्सिस पर होगा। इस बात का मतलब पता है क्या है, डायरेक्शन रेशो को समझने के लिए जैसे पॉइंट है, कह दो पी, इसका मतलब है क्या, एक्स डिस्टेंस एक्स एक्सिस पर, वाई डिस्टेंस वाई एक्सिस पर, जेड डिस्टेंस जेड एक्सिस पर, इसका ये मतलब है। तो ये भी तो डायरेक्शन रेशो लिखा ना, कोऑर्डिनेट ऑफ ए पॉइंट भी तो ये क्या है, पी के कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट का मतलब होता है कोई लोकेशन, ठीक है ना, सिंपली कहना चाहो तो, तो ये मतलब है, सही है। और ये है सबसे बेस्ट डेफिनेशन। इसके बाद यहीं पर स्पेशल बच्चे क्या करेंगे, लो डिस्टेंस निकलता दो पॉइंटों बीच में, वो तभी समझ जाएंगे कि डिस्टेंस मतलब डायरेक्शन रेशो निकालना हो, कभी किसी भी लाइन का डायरेक्शन रेशो निकालना हो, दो पॉइंट निकाल लो, अपने आप कर देना अपनी अपनी एक्सिस पर, डिफरेंस होगा, अब किसी को तो एक्स वाई जेड नजर आता होगा और किसी को ये इस तरीके का नहीं नजर आता। बताओ क्या इसके अंदर यही छोटी छोटी चीजें आपको स्पेशल बनाएंगी, सही है। अब उसके बाद डायरेक्शन कोसाइन, इन दोनों का एक रिलेशन, छोटा सा रिलेशन याद रख लेना कि डायरेक्शन कोसाइन बराबर होता है ऊपर डायरेक्शन रेशो नीचे मैग्नीट्यूड, सही है। इन सारी चीज़ों के प्रूफ डिस्कस हो चुके हैं, ये केवल और केवल ट्रिक है या फिर कोई शॉर्टकट है जो मतलब डायरेक्ट आपके न्यूमेरिकल सॉल्व होंगे, बात खत्म, केवल इतना सोचना है, सही है। मतलब ये कंसेप्ट से भी अलग की बात है, तो मतलब फॉर्मूला याद रखने की कोई ज़रूरत है नहीं आपको, इनसे ये चीज़ें अगर ये डेफिनेशन याद रखोगे तो सही है। इसके बाद चलो इनकी और बात बता देते हैं, अल्फा बीटा गामा होते क्या, ये एंगल होते हैं अपनी अपनी एक्सिस पर, सही है। समझने के लिए कोई ये है कि कोई लाइन है, वेक्टर को आपकी चॉइस है इस तरीके से, ठीक है ना। तो इस एंगल का नाम, जैसे इसको हम एक्स एक्सिस मानते हैं, सही है, तो इस एंगल का नाम हो जाता है अल्फा। मतलब अल्फा एक एंगल है किस किस के बीच में, एक्स एक्सिस के बीच में, और कोई लाइन या फिर वेक्टर है, सिंपल सा लॉजिक। लेकिन, लेकिन ये चीज पॉजिटिव डायरेक्शन में, हम पॉजिटिव डायरेक्शन की ही बात करते हैं, ठीक है ना। इस बात का मतलब एक्चुअल में तो चलो ये चीजें होती हैं, ठीक है ना, एक्चुअल में तो ये चीजें होती हैं। अब एक बात बताओ, ये तो एंगल है, अब जैसे सिंपल, सिंपल सा मतलब है, ये बताओ जैसे दो लाइन एक दूसरे कट कर रही हैं, समझने के लिए ये उनके बीच का एंगल है, ये उनके बीच का एंगल मान लिया, चलो अल्फा मान लिया हमने समझने के लिए, सही है। तो ये अपने आप कितना हो जाएगा बताओ, वही वन एट्टी माइनस अल्फा है ना। एक लाइन पर, एक लाइन पर टोटल एंगल वन एट्टी डिग्री होता है, इस वजह से बताओ ना हो तो सही है। फिर यहाँ पर अल्टरनेट एंगल वाली प्रॉपर्टी अप्लाई हो जाती है, मतलब ये भी अल्फा होगा, ये वन एट्टी माइनस अल्फा का काम कर देगा, समझ मतलब दो एंगल है, सही है। ये प्लस माइनस वहां से, ये माइनस साइन हमें वहां से मिली थी, देखो ये छोटी छोटी, या फिर डायरेक्ट मतलब प्रूफ ना याद हो कोई बात नहीं, तो वैसे सोच लेना एंगल तो इन्हीं एक्स और इसके लाइन के बीच में एंगल तो ये भी बन रहा है, और इसी का नाम तो है वन एट्टी माइनस अल्फा। एक लाइन पर टोटल एंगल तो होता थ्री सिक्सटी डिग्री, लेकिन हमें केवल हाफ की बात करनी होती है। ये बात भी डिस्कस हो चुकी है, हाफ की क्यों, इस हिसाब से कह दो बचे हुए दो तो वही है, इस वजह से, सही है। तो इस तरीके से। और एक और काम की बात, जैसे डायरेक्शन कोसाइन में पहले से लिखा होता कोस, मतलब ट्रिग्नोमेट्री का कोस, मतलब ट्रिग्नोमेट्री के जैसे सिक्स रेशो है, कोस ही आता है, सही है। मतलब याद रखने का तरीका, मतलब किसी को हो सकता है कोई ये मतलब कोस यहाँ से ट्रिक बना लिया, और छोटी छोटी बातें सारी चीज़ें आपके फायदे में लिखी होती है, सिंपल सा तो ये मतलब है, सही है। और ये हम बता चुके थे कि कोस ही क्यों आता है, वैसे तो सीकेंट का भी केस बनता है, अगर वो आप प्रूफ चेक करोगे तो वहाँ पर आपको मिल जाएंगी, मतलब प्रूफ मिल जाएगा कि दो केस क्यों होते हैं और केवल दो ही क्यों। ट्रिग्नोमेट्री के तो छह रेशियो होते हैं, केवल दो काम के क्यों होते हैं। तो इस तरीके वो सारी चीज़ें आप चेक कर लेना, सही है। एक बात आती है रिलेशन बिटवीन, ठीक है ना, मतलब इन एल एम एन में रिलेशन क्या होता है, तो ये फॉर्मूला होता है L square plus M square plus N square is equal to one. एक देखो ये, ये फॉर्मूला याद रख लेना, सही है। इसका प्रूफ हम डिस्कस हो चुका है, इसका प्रूफ डिस्कस हो चुका था, ठीक है ना, मतलब वो आप चेक कर सकते हो। या फिर ये छोटी चीज, चीज मतलब यहाँ पर हम केवल quick revision के मेन पॉइंट को डिस्कस करें, इस वजह से याद रख लेना, सही है। इस बस एल एम एन का नाम बदल देना, इसी का नाम cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma is equal to one, सही है। और साइन स्क्वायर में अगर साइन स्क्वायर के हिसाब से लिखो इसी फॉर्मूले को, तो मतलब sine square alpha plus sine square beta, ठीक है ना, plus sine square gamma is equal to two हो जाता है। कौन सी प्रॉपर्टी ये अप्लाई हो जाती है यहाँ पर, sine square theta plus cos square theta one, ठीक है ना। एक राइट हैंड साइड में वन था, मतलब एक्चुअल में तो तीन आना था यहाँ पर, तो ये कैंसिल हो जाएगा, कैलकुलेशन से आया और कुछ नहीं। ये फॉर्मूला पुट करोगे तो सही है, मतलब ये रिजल्ट तो पहले भी समझ चुके थे हम, सही है। मतलब कुछ नहीं, अगर ये याद रखना हो तो ये बस इसको याद रख लेना, सही है। तो इस तरीके से मतलब जो यहाँ तक के कंसेप्ट हैं तो इनके तो मतलब कुछ नहीं, इनकी एक एक लाइन याद रख लेना बेस्ट है इस तरीके से, सही है। तो इस तरीके से और जो नेक्स्ट कंसेप्ट है हम इसी तरीके से हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस कर लेंगे, सही है। मतलब कुछ नहीं, हर कंसेप्ट की एक ट्रिक बता देंगे आपको, केवल वो याद रख लेना, लेकिन उसको समझ लेना। देखो ये छोटी छोटी बातें, डिस्टेंस निकलता दो पॉइंटों बीच में, तभी ये हर चीज़ मतलब सारी बातें डिस्कस हो चुकी थी डीपली, सही है। तो इस तरीके से, तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। तब तक के लिए thank you.